Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे b.ed entrance exam के जीके के प्रैक्टिस सेट की, जिसमें हम टॉप थर्टी क्वेश्चंस लेकर आए हैं। ये जनरल साइंस पर बेस्ड है, जो कि आपके जीके का ही एक पार्ट है। जीके में आपके जनरल साइंस, आपके हिस्ट्री, पॉलिटी, इन सबसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज हमने जो क्वेश्चंस लिए हैं वो है जनरल साइंस के कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं, जो कि फ्रिक्वेंटली आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। लास्ट ईयर भी इसमें से तीन से चार क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ जरूर बताइएगा। स्टार्ट करते हैं, देखते हैं first question, which of the following is the first calculating device. अब इसमें से बताना है कौन सा हमारा फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस है। अबेकस, कैलकुलेटर, टर्निंग मशीन या फिर पैस्कलाइन। तो देखिए इसमें से हमें फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस बतानी है। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर आपके अकॉर्डिंग। अगर आप इन सब ये जो पॉइंट्स हैं इनको आपने पहले पढ़ा है तो आप इजीली इनका आंसर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, जो कि है हमारा अबेकस। अब हम इन सबको एक एक बार समझ लेते हैं कि ये क्या है। देखिए अबेकस जो है वो एंशिएंट टाइम में यूज होता था। अगर हम बात करें तो लगभग पाँच हजार साल पहले, और इसका एग्जैक्ट ओरिजिन तो नहीं पता किसी को कि एग्जैक्ट इसका ओरिजिन कहाँ हुआ था, लेकिन ये पाँच हजार साल पहले ही इसका ओरिजिन हो चुका था अबेकस का, इसलिए ये फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस के नाम से जाना जाता है। अब बात करें यहाँ पे कैलकुलेटर की, तो आपको पता है कैलकुलेटर एक कैलकुलेटिंग मशीन है, लेकिन इसका आविष्कार अभी हुआ है कुछ सालों पहले, ठीक है, तो ये तो इसका हो नहीं सकता। बात रही अब ऑप्शन थ्री की, जो कि हमारा टर्निंग मशीन। तो टर्निंग मशीन ये हमारी हेल्प करता है कोई भी प्रोडक्ट कुछ भी हो तो उसको रोटेट करने में, जो भी इसका वर्क पीस है उसको रोटेट करने में, जैसे कि कटिंग के लिए हो गया, ड्रिलिंग करने के लिए हो गया, तो ये टर्निंग मशीन कहलाती है। पास्कलाइन की बात करें तो पास्कलाइन एक अर्थमेटिक मशीन है, है, इसको अर्थमेटिक मशीन के नाम से भी जाना जाता है, और ये फर्स्ट कैलकुलेटर था मॉडर्न टाइम का, ठीक है, फर्स्ट कैलकुलेटर था। और इसकी अगर हम बात करें तो इसको डेवलप किया था बेस पास्कल ने, ठीक है। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशंस, आई होप अब आपको आगे याद रहेंगी। इसमें से क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। अबेकस का क्वेश्चन पहले भी कई बार आ चुका है। स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who invented mechanical calculator called Pascaline. मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि ये क्या है, अर्थमेटिकल मैकेनिकल कैलकुलेटर है पास्कलाइन। अब इसमें ये बताना है कि इसका आविष्कार किसने किया था, Charles Babbage, Blaise Pascal, Alan Turing या ली डी फॉरेस्ट। अब देखिए यहाँ पर इन सब के पर्सन के बारे में भी आपको पता होगा, तब भी आप इनका आंसर कर सकते हैं। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। चार्ल्स बेबेज तो आपने काफी बार पढ़ा होगा। देखिए चार्ल्स बेबेज जो थे वो थे हमारे एक मैथमेटिशियन। वहीं हम ब्लेस पास्कल की बात करें तो वो है पास्कलाइन के इन्वेंटर। और जो हमारा एलन टर्निंग है, एलन टर्निंग की बात करें तो देखिए एलन टर्निंग यहाँ पर इसका आंसर नहीं होगा। ली डी फॉरेस्ट की बात करें तो ये फादर ऑफ रेडियो के नाम से भी जाने जाते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है मैकेनिकल कैलकुलेटर कॉल्ड पास्कलाइन किसने इसको इन्वेंट किया था, तो वो इन्वेंट किया था ब्लेस पास्कल ने, जो कि मैंने आपको बताया था। इन्हीं के नाम से इसका नाम ये पास्कलाइन पड़ा था, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, who among the following considered as the father of artificial intelligence. अब इसमें से कौन सा फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नाम से कंसिडर किया जाता है? Charles Babbage, Lee de Forest, John McCarthy या फिर जेपी एकाल्ट। बताइए क्या होगा इसका right answer. Father of artificial intelligence की पूछा गया है यहाँ पे। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो है option number C, John McCarthy. Charles Babbage की बात करें तो चार्ल्स बेबेज मैथमेटिशियन थे। ली डी फॉरेस्ट की बात करें तो ये फादर ऑफ रेडियो कहे जाते हैं। और यहाँ पे ईपी जेकार्ट की बात करें तो ईपी एकाल्ट हमारा कहा जाता है co inventor of first electronic computer, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, जॉन मैकार्थी। नेक्स्ट आते हैं, which was the world's first successful electronic computer. इसमें से कौन सा हमारा फर्स्ट सक्सेसफुल इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था? परम, क्रे, यहाँ पर याद रखिए सक्सेसफुल की बात की गई है, ठीक है। परम, क्रे, पास्कलाइन, एनियक, जिसका नाम है electronic numerical integrator and computer. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या होगा जल्दी बताइए, डी, एनियक, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीग्रेटेड integrated and computer. परम की बात करें तो एक सुपर कंप्यूटर है और परम को की फुल फॉर्म की बात करें तो वो फुल फॉर्म में हमारी पैरेलल मशीन। क्रे वन जो है वो एक कंपनी थी क्रे रिसर्च इनिक नाम से, I N C ink नाम से। और अगर हम इसकी फीचर्स की बात करें तो क्रे जो है वो हमारा पर सेकंड में 250 मिलियन कैलकुलेशंस कर सकता था, इतना सक्सेसफुल था ये, ठीक है। एक सेकंड के अंदर 240 मिलियन कैलकुलेशन से कर पाता था। लेकिन यहाँ पे हमारा फर्स्ट सक्सेसफुल इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर पूछा है तो वो है हमारा ENIAC, option number D. Next है, Who among the following used the term computer worm for the first time? अब इसमें जो है, जो पहली बार हमने जो शब्द यहाँ पे कंप्यूटर वर्ड यहाँ पे यूज किया था वो किसने यूज किया था फर्स्ट टाइम? वर्ल्ड है यहाँ पे, वॉर्म की जगह आप वर्ल्ड कर लीजिएगा, ठीक है। John Berner, Alan Turing, John McCarthy या फिर ईपी एकार्ट। किसने कंप्यूटर वर्ड यूज किया था सबसे पहले? देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जॉन बर्नर ने। जॉन ब्रूनर ने सबसे पहले यहाँ पे स्टार्ट किया था कंप्यूटर का नाम, उन्होंने कंप्यूटर शब्द दिया था, उसके बाद से कंप्यूटर को कंप्यूटर कहा जाने लगा, ठीक है। नेक्स्ट है, which was first virus detected on ARPANET, the forerunner of the internet in the early 1970? बताइए, सबसे पहले अर्पानेट जो था उसमें इंटरनेट के अगर हम अग्रदूत अर्पानेट की बात करें तो पहली बार किस वायरस का पता चला था इसमें? X file, creeper virus, pepper virus या फिर ट्रोजन वायरस। देखिए अर्पानेट ने सबसे पहले वायरस डिटेक्ट किया था वो था हमारा क्रीपर वायरस, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ पर आप आराम से देखिएगा क्योंकि यहाँ पे ऑप्शंस थोड़े बड़े हैं, आपको ठीक से पढ़ने हैं। Find out the correct definitions of wide area network. अब आपको वाइड एरिया नेटवर्क पता है तो आपको उनको बताना है क्या होता है। फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे, it is a programming language with strong abstraction from the details of the computer. Second है, it is a collection of computers interconnected with each other through cables to share their data, information and other common hardware resources. A computer network that covers a broad area, that is any network whose communication links cross metropolitan, regional or national boundaries. A computer network covering a small physical area like a home, office or a small group of buildings such as school or airport. अब आपको यहाँ पे बताना है क्या होगा व्हेन के अकॉर्डिंग यहाँ पे करेक्ट इसकी डेफिनेशन।
देखिए वैन का आपको पता है, नाम से ही पता चल रहा है वाइड एरिया नेटवर्क, जिसने लार्ज एरिया जो है वो कवर कर रखा है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन थ्री को देखिए, मैं इसको आपको रफ कर देती हूँ फिर से आप देखिए। थ्री में साफ बोल रहा है जिसने ब्रॉड एरिया कवर कर रखा है, जैसे कि मेट्रोपॉलिटन आ गए, रीजनल आ गए और नेशनल बाउंड्रीज आ गई, यानी कि वाइड एरिया इसने नेटवर्क कर रखा है। इसलिए यहाँ पर वैन के अकॉर्डिंग जो इसकी करेक्ट डेफिनेशन होगी वो होगी यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर ये बहुत कम स्पेस की बात कर रहा है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, लैन हो जाएगा इसका आंसर। ये इसका नहीं हो सकता, फर्स्ट भी नहीं हो सकता, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। आई होप यहाँ पर ये क्वेश्चन आपको क्लियर है। नेक्स्ट आते हैं, select the example of application software of computer. अब इसमें से हमें बताना है जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है कंप्यूटर का उसका एग्जाम्पल क्या है। M S Word, M S Excel, both A and B या फिर एम एस डॉस। इस तरह से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं क्योंकि सिंपल होते हैं। ये मेनली इसी वजह से दिए जाते हैं कि स्टूडेंट्स थोड़ा सा स्कोर जो है वो इजीली कवर कर पाए अपना। बताइए, यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में बात किया गया है, तो देखिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हमारा एम एस वर्ड भी है और एम एस एक्सेल भी है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी जो है बोथ ए एंड बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is also called translator. अब इसमें से कौन सा ट्रांसलेटर कहा जाता है? Data representation, M S DOS, operating system या फिर लैंग्वेज प्रोसेसर। तो यहाँ पर हमें बताना है ट्रांसलेटर। अब ट्रांसलेटर का क्या क्या काम होता है? एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना किसी भी मैसेज को। अब देखिए यहाँ पे ट्रांसलेटर की बात करें तो डेटा इंटरप्रिटेशन हो गया, एम एस डॉस हो गया, ये सब क्या करते हैं, जो भी हमने लैंग्वेज में दिया है बस उसी लैंग्वेज में उसको रिप्रेजेंट कर देते हैं, किसी दूसरी लैंग्वेज में उस मैसेज को प्रेजेंट नहीं करते हैं। जबकि हम बात करें लैंग्वेज प्रोसेसर की तो नाम से ही पता चल रहा है लैंग्वेज को प्रोसेस करना, यानी कि प्रोसेस किस में करेंगे, दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे। इसलिए यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, how the quality of printer is measured. अब जो प्रिंटर की जो क्वालिटी है वो हम किस में मेजर करते हैं? Alphabet per strike, words per inch, strike per inch या फिर डॉट्स पर इंच। आपने कंप्यूटर जब पढ़ा होगा अपने बेसिक, जब भी आपने पढ़ा होगा अपने कॉलेज में, या फिर अब तो कंपलसरी कर दिया है कंप्यूटर सब्जेक्ट, तो वहाँ पर आपने चीज़ें पढ़ी होंगी। इनमें से देखिए कौन सा वर्ड है जो आपको लग रहा है कि ये वर्ड तो हमने पढ़ा हुआ है, बताइए क्या होगा इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर। यहाँ पे प्रिंटर को मेजर करने की बात की जा रही है, तो उसके अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है हमारा डॉट्स पर इंच। इसके अंदर जो क्वालिटी होती है किसी भी प्रिंटर की वो मेजर की जाती है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ पर आ गई स्टडी से रिलेटेड बात। इससे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। मैंने आपको पहले बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें के कराए हुए हैं, आपको इसमें क्या मैंने आपको बहुत सारी वो भी दे रखी हैं, नोट्स भी प्रोवाइड करा रखे हैं, जिसके बेसिस पर आप ये पता लगा सकते हैं कि किसकी स्टडी कब की जाती है। आई होप आपने जो पुरानी क्लासेस देखी होंगी मेरी, तो वहाँ पे मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता रखी होंगी। ठीक है, तो हम पहले यहाँ पर आ जाते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे, यानी कि टॉपिक दूसरा है उसके अकॉर्डिंग फर्स्ट है हमारा anatomy is a branch of science which deals with. अब जो एनाटॉमी है वो हमारी किससे डील करती है वो बतानी है। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर एनाटॉमी का। ऑप्शन है हमारे structure of animals and plants, functioning of body and organ, body organs, animal behaviour या फिर सेल्स एंड टिश्यूज। एनाटॉमी की देखिए यहाँ पे बात की जा रही है तो एनाटॉमी जो है वो हमारे यहाँ पे बताती है एनिमल्स और प्लांट्स के स्ट्रक्चर को। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। अभी हम बात करेंगे कि body organs, animal behaviour, cells and tissues की स्टडी क्या कही जाती है, उनका आगे क्वेश्चन है तो आप उससे इनके बारे में भी समझ जाएंगे इजली। नेक्स्ट है हमारी oncology is the study of. Of oncology किसकी स्टडी होती है? बर्ड्स की, कैंसर की, मैमल्स की या फिर सॉइल की। ऑन्कोलॉजी की यहाँ पे बात करें तो ये हमारी स्टडी करती है कैंसर की। ठीक है, कैंसर के ऊपर स्टडी करती है, उसको हम बोलते हैं ऑन्कोलॉजी। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है न्यूमिस्माटिक्स का अध्ययन निम्नलिखित है, यानी कि जो न्यूमिस्माटिक है उसकी स्टडी हमारी क्या कही जाती है? कॉइन्स, नंबर्स, स्टाम्प्स या फिर स्पेस। किसकी स्टडी को हम न्यूमिस्माटिक कहते हैं? ऑप्शंस के अकॉर्डिंग जल्दी बताइए इसका आंसर। देखिए जिसको आपने देखा होगा बहुत सारे लोग होते हैं जिनको किसी ना किसी चीज को कलेक्ट करके रखने का बहुत शौक होता है, तो उनमें से एक पर्सन ऐसे भी होते हैं जिनको कॉइन्स जो होते हैं उनको कलेक्ट करना बहुत पसंद होता है। तो उन कॉइन्स की स्टडी करना भी एक अलग काम है, जिसके अंदर देखा जाता है कि ये कॉइन है वो कितने साल पुराना है, कब का ये कॉइन है, कौन सी सेंचुरी में ये कॉइन यूज होता था। तो इन सब की स्टडी को हम बोलते हैं न्यूमिस्माटिक्स। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं eugenics is the study of. अब यूजिनिक्स जो है वो किसकी स्टडी बताती है? Different races of mankind, genetics of plants, people of European region, altering human beings by changing their genetic components. तो बताइए यूजेनिक्स जो होता है वो हमारा किसकी स्टडी को बताता है? देखिए यूजेनिक्स के अंदर जो हम ह्यूमन जेनेटिक्स जो होते हैं या उन जेनेटिक्स कंपोनेंट्स जो होते हैं उनको चेंज करते हैं तो वो हमारी यूजेनिक्स कहलाती है। इसलिए यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन है डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑर्निथोलॉजी इज द, अब ऑर्निथोलॉजी हमारी किसकी स्टडी है? Study of plants, study of bones, study of noise या फिर स्टडी ऑफ बर्ड्स की। देखिए बर्ड्स की स्टडी मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने प्लांट की भी आपको बता दी थी। अब आपको दो ऑप्शंस हैं, स्टडी ऑफ नॉइज और स्टडी ऑफ बर्ड्स में से आपको बताना है कि ऑर्निथोलॉजी हमारी किसकी स्टडी को बताती है। तो देखिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ऑर्निथोलॉजी की, तो वो हमें बताती है स्टडी ऑफ बर्ड्स की, यानी जब हम बर्ड्स के ऊपर कोई भी स्टडी करते हैं तो उस स्टडी को बोला जाता है ऑर्निथोलॉजी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, इस तरह की स्टडीज बहुत पूछी जाती हैं तो आप इनको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। Epidemiology is the study of, अब एपिडेमियोलॉजी जो स्टडी है वो किसकी स्टडी है? एंडोडर्मिस डिसीज की, डर्मिस डिसीज की, एपिडेमिक डिसीज की या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। एपिडेमियोलॉजी किसकी स्टडी है? ये हमारी स्टडी बताती है, देखो नाम से ही यहाँ पे पता चल रहा है, जो एपिडेमियोलॉजी जो स्टडी है वो हमारी एपिडेमिक डिसीज से रिलेटेड है, इस पे स्टडी की जाती है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एपिडेमिक। इसको महामारी विज्ञान बोलते हैं और ये है हमारा महामारी रोग, ठीक है। तो कुछ चीजें तो ऐसी हैं आप नाम से भी पता कर सकते हैं इजीली। नेक्स्ट क्वेश्चन है the energy of food is measured in. अब जो फूड की जो एनर्जी है, कितनी एनर्जी है किस फूड में, ये आप किससे मेजर करोगे? उसकी कैलोरी देखकर, उसके सेल्सियस देखकर, कैल्विन देखकर या फिर नन ऑफ द अबव। देखिए आप इजीली बता सकते हैं कैल्विन, सेल्सियस, ये हमारा क्या फूड में मिलता है? बताइए, नहीं मिलता ना ये आपको फूड में। फूड में क्या मिलती हैं? कैलोरी मिलती हैं, फाइबर मिलते हैं, या फिर आपको विटामिन्स मिलेंगे, बहुत सारी चीजें मिलेंगी, लेकिन आपको कार्बोहाइड्रेट मिलेंगे, लेकिन सेल्सियस कैल्विन तो आपको नहीं मिलेगा ना। कितना सिंपल था ये क्वेश्चन। कई क्वेश्चंस इस तरह के आपके एग्जाम में डाल दिए जाएंगे कि आप थोड़ा सा लॉजिक लगा के इजीली उनका आंसर कर सकते हैं, क्योंकि अगर बिल्कुल ही टफ बना देंगे तो कोई भी स्टूडेंट उसको क्रैक नहीं कर पाएगा। इसलिए हर लेवल के स्टूडेंट्स के लिए पेपर बनाया जाता है, जिससे कि आप कुछ क्वेश्चंस इजीली कर पाएँ, कुछ क्वेश्चंस में आपको थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़े और कुछ क्वेश्चंस हाई लेवल के हो, जिसको सिर्फ जिसने बहुत अच्छे से स्टडी करी है, बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करी है अपने एग्जाम की, वो उसको क्लियर कर पाए। तभी तो एक लेवल बनेगा कि हाँ कि इतनी हाई परसेंटेज गई है, उसमें से बिलो इतने हैं, एवरेज इतने हैं, तभी तो। इसलिए हर एग्जाम का यही पैटर्न होता है कि कुछ बहुत सिंपल क्वेश्चंस डाले जाते हैं, कुछ मीडियम होते हैं और कुछ थोड़े मॉडरेट या थोड़े हाई लेवल के होते हैं, ठीक है। वैसे आजकल तो हाई लेवल इतना नहीं डालते, मॉडरेट ही इतना हैवी कर देते हैं कि स्टूडेंट्स उसी में फंस जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा कैलोरीज राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the instrument that is use to measure relative humidity. अब रिलेटिव ह्यूमिडिटी को मेजर करने का जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसको क्या बोलते हैं? हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर, मरकरी या फिर थर्मोमीटर। मरकरी थर्मोमीटर एक ही है, ठीक है। तो बताइए क्या होगा यहाँ पे। मैं पहले आपको चलिए इसका मीनिंग बता देती हूँ कुछ कुछ के, जैसे कि हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर जो होता है वो कोई भी आपका जो लिक्विड होता है उसके घनत्व, कितना आपेक्षिक घनत्व है उसको यहाँ पे कैलकुलेट करता है। बैरोमीटर की बात करें तो यह हमारा वायुदाब मापने के काम आता है। मरकरी थर्मामीटर तो आपको पता ही है जो बॉडी टेम्परेचर को मेजर करने के काम आता है। तो यहाँ पे पूछा गया है रिलेटिव ह्यूमिडिटी को चेक करना, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी को चेक करने में हमारा कौन सा काम आता है, तो वो काम आता है हमारा हाइग्रोमीटर। मैंने आपको इन सबके मीनिंग बताया, उसके बेसिस पर भी आप इसका आंसर कर सकते थे। तो देखिए आई होप यहाँ पर सबका आंसर सही गया होगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हाइग्रोमीटर राइट आंसर है। ये हमारी जो भी रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है उसको चेक करता है, तो ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, name an instrument which is use to measure the density of milk. अब देखिए यहाँ पे मिल्क की डेंसिटी हमें चेक करनी है। Lactometer, hydrometer, barometer, hygrometer, easily बता सकते हैं। बी, सी एंड डी, इन तीनों के ऑप्शन जो मीनिंग था वो मैंने आपको बता दिया था। बचा क्या, लैक्टोमीटर। तो यस, इसका राइट आंसर है लैक्टोमीटर ए। देखिए लैक्टोमीटर जो होता है ये हमारी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से हम ये पता कर सकते हैं कि इसमें मिल्क कितना है और इसमें पानी कितना ऐड किया गया है, यानी मिल्क के अंदर कितना पानी ऐड किया गया है, ये हम इससे के थ्रू मेजर कर सकते हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name an instrument use to measure electric resistance. अब इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस को मापने का कौन सा यंत्र है? ओहमीटर, इलेक्ट्रोमीटर, गैल्वेनोमीटर या फिर स्पेक्ट्रोमीटर। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस नापने के लिए पूछा गया है यहाँ पर हमें। इलेक्ट्रोमीटर का आपको पता है कि जो इलेक्ट्रिसिटी होती है उसको मेजर करने के काम आता है। बताइए क्या होगा। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, जो कि हमारा ओहमीटर। ये हमारी मदद करता है जो भी इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस होते हैं उसको चेक करने में। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name an instrument use to measure the intensity of earthquake. अब अर्थक्वेक की इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए कौन सा यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है?
रिएक्टर स्केल, एमीमीटर, हाइटोमीटर या फिर ओमीमीटर। तो ये भी आपने बहुत पढ़ा हुआ है, जब भी आप न्यूज़ भी सुनते हैं कि इतने स्केल पर ये मापा गया कि इतना हैवी था वहाँ पे अर्थक्वेक, तो क्या लिखा आता है न्यूज़, इतने रिएक्टर स्केल पे मापा गया। ठीक है कि फाइव था रिएक्टर स्केल, एट पर था भूकंप। तो यहाँ पर क्या होता है, रिएक्टर स्केल के थ्रू वहाँ पर मापा जाता है कि अर्थक्वेक वहाँ पर कितना आया। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा रिएक्टर स्केल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है fathometer is use to measure. अब जो फैदोमीटर होता है वो हमारा किस चीज को यूज करने के काम आता है? Earthquake, rainfall, ocean depth, sound intensity. देखिए अर्थक्वेक तो होगा नहीं क्योंकि अभी मैंने आपको बता दिया अर्थक्वेक के लिए क्या यहाँ पर यूज करते हैं। बताइए किसको मेजर करने के काम आता है फैदोमीटर? देखिए फैदोमीटर जो होता है वो हमारी मदद करता है समुद्र की गहराई को मापने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, ओशियन डेप्थ, ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं chronograph. Chronograph is used for. अब जो क्रोनोग्राफ है वो किस पर्पज से यूज की जाती है हमें ये बताना है। तो देखिए अगर हम क्रोनोग्राफ की यहाँ पर बात करें तो ये हमारी यूज की जाती है स्टडी ऑफ वेन्स के लिए, स्टडी ब्लड के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए, स्टडिंग दी आर्टरीज के लिए, या फिर observing and often photographing the sun's corona. किसके लिए यूज की जाती है? देखिए आप यहाँ से भी समझ सकते हैं ये कोरोनाग्राफ है और यहाँ पर क्या की बात की गई है, सन्स कोरोना, यानी कि जो सूर्य के कोरोना का अवलोकन और अब उसका फोटो खींचना, ये हमारा कोरोनोग्राफ करता है। पहले ऑब्जर्व करता है फिर उसकी फोटोग्राफी करता है सन्स के कोरोना की, ये हमारी कहलाती है कोरोनोग्राफ। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है what do you understand by aerodynamics. Aerodynamics से आप क्या समझते हैं? It is a science of movement in a flow of air और gas, it is a science of generative organs, it is a science of pleasure and pain, या फिर नन ऑफ द अबव। अब इसमें से बताना है कि एरोडायनेमिक्स जो है वो क्या बताता है। देखिए एरोडायनेमिक्स आप नाम से ही समझ रहे हैं कि एरो मतलब एयर से यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पर एयर और गैस में किस तरह का फ्लो है, किस तरह का मूवमेंट आ रहा है, इसकी स्टडी को, ये साइंस हमारी क्या कहलाती है, एरोडायनेमिक। डायनेमिक मतलब चेंज होना और मूवमेंट का मतलब भी वही होता है, चेंज हो रहा है, मतलब वो स्टैटिक नहीं है, वहां पे मूव हो रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है What is bryology? Bryology क्या है? स्टडी ऑफ फूड, ये नहीं होगा, मैंने आपको बता दिया है। Study of fruit, study of mosses and liverworts या फिर स्टडी ऑफ रिंग्स। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए यहाँ पे मोजेस और लाइववर्ट्स की यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये हमारी कहलाती है ब्रायोलॉजी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। लाइववर्ट्स का मतलब यहाँ पर होता है काई, जिगर, इनको कहते हैं मोजेस और लाइववर्ट्स को, ठीक है। तो इसकी स्टडी हमारी कहलाती है ब्रायोलॉजी। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है chirology is the study of. Chirology किसकी स्टडी कहलाती है? हैंड्स की, फीट्स की, कॉमेट्स या फिर स्कल की। बताइए क्या कहलाती है ये स्टडी। तो हैंड की स्टडी हमारी कहलाती है चिरोलॉजी। ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है entozoology is the study of. अब जो एंटोजोलॉजी है वो हमारी किसकी स्टडी है? Enigmas, glands, enzymes, parasites that live inside larger, inside larger organism. बताइए क्या होगा इसका आंसर। एंटोजोलॉजी की बात की गई है यहाँ पर। देखिए एंटोजोलॉजी की जो स्टडी होती है वो स्टडी की जाती है हमारे जो भी पैरासाइट्स हमारे जो लार्जर ऑर्गन्स में होते हैं वो कितना वहाँ पर हैं, कितना वहाँ, अ, क्या किस तरह से मूवमेंट हो रहा है, किस तरह से उनका हमारी बॉडी पर इम्पैक्ट पड़ रहा है, इन सब की स्टडी हमारी एंटोजोलॉजी कहलाती है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है study of increasing the habitability of the earth is termed as, यानी कि, अ, जो पृथ्वी का वास है उसकी बढ़ती क्षमता के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जियोलॉजी, जियोटेक्निक्स, जियोफोनिक्स या फिर जियोजोनी। बताइए जियोगोनी क्या कहेंगे उसको। देखिए यहाँ पर, अ, इन जो स्टडी है पृथ्वी की, हम यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं कि उसका जो वास है वो कितना बढ़ रहा है, तो उसकी स्टडी हमारी कहलाती है जियो टेक्निक्स। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको आज के क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो या, अ, आप सजेशन देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।